दिपावली के पूचन के बाद 36 गड़ी परंपरा के अनुसार गौरा गौरी की पूजा का भी विशेश महत्व है रायपूर में भी दिपावली के मौके पर गौरी गौरा का विधिविधान से पूजा अरचना किया गया इस बार दिपावली रविवार को थी और उसे दिन आधी रात को गौरी गौरा की प्रतिमा स्थापित कर पूजा का दौर शुरू हुआ जो अगले दिन तक चलता रहा वहीं आधी रात को शुरू हुई पूजा के खत्म होने के सुभा विसर्जन किया जाता है लेकिन इस बार तीथे में परिवर्तन होने से विसर्जन कहीं कहीं ही किया गया चतिसगर का पारंपरिक गाड़ा वाजा की धुन पर जस गीत गाते श्रधालू विसर्जन के लिए तालाव जाते हैं अमोमन दिपावली पर जहां माता लश्मी की पूजा घर घर की जाती है वहीं यहां राजधानी डाइपुर के अनेक मोहला के चौक जिन्हें गौरा ग जगा वो अख्वा फेला दिया था कि घरहन है करते हैं लेकिन हम लोग निकाले गौरा आठके दिने और जगलतरस्त निकाले कि कोई नी निकाला गवली गौरा जब क्या घरहन कहीं मिलते हैं जो हमारे बुजोर्गर के बुरुवस है जो हर सालेशन निपाते हुए आ रहे ह जाधी के तौर पर निकालते हैं इसको और विश्वर्ण तलाब में जाके जाज़त करते हैं न्यू वीडियोज की अपटेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन निउस को और बेल आइकन को दबाएं ये है इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटेट और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच